Hello everyone, Sanjiv Pandey this side. आप देख रहे हो EduHap और आज बात करेंगे जो यहां पर देखो मैंने खाली कोचिंग लिखा है, coaching classes new guidelines, coaching class news, coaching centre 16 years, ठीक है। तो यहां पर आप लोग समझ गए होंगे कि ये जो नया एक uh, कानून आ रहा है जिसके ऊपर हम यहां पर बात करने वाले हैं, it is regarding coaching class के ऊपर लगाम लगाने की बात करी जा रही है, ठीक है। तो उसी चीज को हम डिस्कस कर रहे होंगे। और क्या सिर्फ यही एक चीज करने से पूरा सिस्टम चेंज हो रहा होगा या एक स्टेप है ये, ये सब चीज के ऊपर हम बात करेंगे। सबसे पहले आते हैं कि इस, इस वीडियो को अगर आप ध्यान से देखोगे ना, तो चाहे कोई स्टूडेंट है, चाहे कोई पेरेंट है, किसी स्कूल के अथॉरिटी देख रही हो या स्कूल का आ, के बच्चे देख रहे हो, स्कूल के टीचर्स देख रहे हो, ठीक है, आप सभी के लिए इसमें बहुत कुछ इंपॉर्टेंट, बहुत महज जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं, चाहे एजुकेशन मिनिस्ट्री से कोई क्यों ना देख रहा हो, बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं यहाँ पर करने जा रहा हूँ। बहुत ही ध्यान से गौर से समझने की जरूरत है, क्योंकि मैं अगर अपनी बात करूँ पिछले पंद्रह साल से इस पूरे सिस्टम के अंदर हूँ, ठीक है। आ, कई बच्चों को पढ़ाया, कई बच्चे को ऑफलाइन हमने पढ़ाया, now majority मैं अब ऑनलाइन हूँ, ठीक है। तो और ये जो पूरा जो चीज़ मैं बताने वाला हूँ, ना ही ये प्रो मोदी, ना ही ये एंटी मोदी, कोई भी ऐसा टैग अगर आप दे रहे हो तो ये आपकी समझदारी होगी, ठीक है। बाकी मैं बहुत ही बेसिक बात करने वाला हूँ, सिर्फ मैं यहाँ पर ना ओपन एंडेड चीज़ें बताऊंगा और बाकी सोचना आपको है, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले हम जो बात करते हैं कि जब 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 ये चीज़ सोलह साल से नीचे के बच्चों को कोचिंग क्लास मतलब की ज़रूरत नहीं पड़े या कोचिंग क्लास सिक्सटीन ईयर से कम वाले बच्चों को ना ले। अब इसमें एक सवाल उठता है कि क्या कोचिंग क्लास या कोचिंग की या ट्यूटरिंग की क्या ज़रूरत सिर्फ सोलह साल से ऊपर वाले बच्चों को है? सोलह साल से नीचे वाले बच्चे क्या उनको ज़रूरत नहीं पड़ती है? चाहे वो अमीर हो, गरीब हो, उसके फैमिली में कोई पढ़ा लिखा है या नहीं है, क्या सोलह साल से नीचे फाउंडेशन बिल्ड नहीं होता है? <clears throat> ये एक शुरुआत में आपको एक, एक सवाल के साथ इसको मैं दे रहा हूं। इसके बाद ना मैं मैं कुछ पॉइंट्स एक्चुअली लाया हूं, तो वो पॉइंट्स के ऊपर हम शुरू करते हैं, ठीक है। अब जैसे कोचिंग क्लासेस जो ऐसे बहुत सारे कोचिंग क्लासेस हैं जो दस, जो टेंथ तक पढ़ाते हैं, ऐसे बहुत सारे हैं जो जेई नीट या ऊपर के जो लेवल्स है, टेंथ के बाद वाले लेवल्स, प्लस टू वाले लेवल्स है, उससे आगे पढ़ा रहे होते हैं, ठीक है। ऐसे बहुत सारे कोचिंग क्लासेस हैं जो बहुत बड़े जाइंट्स हैं, और ऐसे बहुत सारे कोचिंग क्लासेस हैं जो एक्चुअली कोचिंग क्लासेस नहीं है, वो स्कूल्स हैं। और स्कूल के अंदर जब पढ़ाया जाना चाहिए उस समय उनको ना पढ़ा के या पता नहीं क्या करके उसके बाद उनको पढ़ाया जाता है। मैं सभी स्कूल्स की बात नहीं कर रहा हूं, ठीक है। तो कोचिंग बंद हो गए या फीस बढ़ेगी, इस पर जरा, जरा सा सोचना है इसके ऊपर, ठीक है। And and I I deeply respect जो एग्जिस्टिंग हमारी गवर्नमेंट है, बहुत सारे अच्छी चीज़ें, uh, बहुत सारे अच्छे स्टेप्स भी लिए गए हैं एंड इसके अंदर ही बहुत सारी अच्छी चीज़ें हैं, पर कुछ पॉइंट्स हैं जो मैं जिसके ऊपर मैं डिस्कस करने आया हूँ। अच्छा, ये बात करेंगे, ठीक है। तो अब जैसे पता है होता क्या है कि अगर जितनी पॉलिसी की बात करी जाए, ऐसे जैसे मैं ये नहीं चाहता हूँ कि यहाँ पर ये नोटबंदी की तरह हो जाए, ठीक है। जो नोटबंदी हुई थी उसमें थोड़ा सा बैकफायर आया था, वो यहाँ पर इसके अंदर ना आए, इसका इंपैक्ट बहुत गहरा हो सकता है, ठीक। अब जो इनिशिएटिव है जिसके लिए लिया जा रहा है कि हाँ बच्चों के ऊपर जो प्रेशर है, जो सुसाइड के केसेस इस तरीके आ रहे हैं, ठीक है, जो मतलब मनमानी फीस लेने का जो काम हो रहा है, या फिर जो मिसलीडिंग रिजल्ट्स दिखाए जा रहे हैं, इन सब के ऊपर कार्रवाई करने का जो बात है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बहुत सही करा जा रहा है, ठीक है। पर इसके ऊपर जो स्टेप्स लिए जा रहे हैं ना, वो थोड़ा मुझे समझ नहीं आ रहा है कि इसमें से सारे स्टेप्स कैसे इसके अंदर वैलिड है। पॉइंट्स मैं लेके आऊंगा, ठीक है। सारे स्टेप्स कैसे इसके अंदर वैलिड है वो थोड़ा सा समझ नहीं आ रहा, तो मैं मैं सोच रहा था कि इसके ऊपर कैसे अब तीन महीने बाद और एग्जैक्टली एग्जीक्यूट होगा, कैसे होगा। पर ना मैं थोड़ा सा जब ऐसी चीज़ें समझ नहीं आती ना तो मैं एक ही चीज़ सोचता हूँ कि भाई फॉलो द मनी. जब कोई चीज़ समझ ना आए ना तो इकोनॉमिक्स के ऊपर ध्यान लगाओ कैसे काम वहां पर हो रहा होगा, ठीक है। तो ऐसी कुछ कुछ चीज़ें जब मैंने सोची, थॉट दिया, तो बहुत सारी बातें निकल के आई हैं। फॉर एग्जाम्पल, अब इसको ना हम रिलेट करते हैं रिच वर्सेस पुअर से। एक ही एग्जाम्पल की बात करूंगा। फॉर एग्जाम्पल नवोदय स्कूल्स जो होते हैं, ठीक है, तो नवोदय स्कूल की बात करी जाए, हाँ बहुत सारी चीजें आ रही हैं यहाँ पे, हाँ, तो नवोदय स्कूल के एंट्रेंस की बात करें, फॉर एग्जाम्पल सिक्स्थ में, छठी क्लास में इसका एक एंट्रेंस एग्जाम होता है, बच्चे उसके लिए बहुत अच्छी तैयारी करते हैं, पूरी इंडिया से बच्चे तैयारी करते हैं, बहुत कम सीट्स होते हैं और जबरदस्त वहां पर एक तरीके से कंपटीशन हो रहा होता है, ठीक है। अब वो बच्चा जो जिसकी फैमिली थोड़ी रिच बैकग्राउंड से है, या फिर वो बच्चा जिसके घर में जो बड़े भाई बहन या पेरेंट्स एक एजुकेटेड सेगमेंट से बिलोंग कर रहे हैं, तब तो उनके लिए आसान है, एजुकेटेड है, बच्चा पढ़ लेगा। रिच बैकग्राउंड से है, प्राइवेट ट्यूटर को घर बुलाया जाएगा और फिर पढ़ लिया जाएगा। लेकिन वो बच्चा जो जो पुअर क्लास से है और ना ही उसके घर पे कोई एजुकेटेड है, क्या ऐसे बच्चे को सपोर्ट की जरूरत है कि नहीं है? ये एक चीज सोचने वाली है, ठीक है। और हम नॉर्मली बात करें, मैंने ऐसे कई बच्चों को ऑफलाइन में पढ़ाए हैं, हालांकि अभी हम ऑफलाइन नहीं पढ़ा रहे बहुत टाइम, पर मैंने जब ऑफलाइन में कई बच्चों को ऐसे पढ़ाए हैं जो जो कि मतलब एक अच्छे रिनाउंड, मतलब अब मैं प्राइवेट स्कूल नहीं बोलूँगा, पर वो सरकारी संस्थान एक ऐसा बट ठीक ठाक स्कूल, और उस स्कूल का बच्चा जो नाइन्थ में, एट्थ नाइन्थ में आया है, उसे बेसिक चीज़ों को स्पेल करने में, रीड करने में, ठीक है, दिक्कतें आ रही है, स्पेलिंग ठीक नहीं है, बहुत बुरी तरीके से बहुत बुरा दिक्कत आ रहा है, ठीक है। और उस स्कूल में जब मैंने, जब और बच्चों को जब मैंने देखा तो काफ़ी सारे ऐसे बच्चे हैं जिनको वो बेसिक प्रॉब्लम्स आ रही है, वो फंडामेंटल्स ही वीक है। और यही चीज़ जब मैं कुछ प्राइवेट स्कूल्स पे देखता हूँ तो वहाँ पे तो भाई कोई दिक्कत ही नहीं आ रही। तो क्या यहाँ पे कोई सोल्यूशन प्रोवाइड किया जा रहा है? अब मैं प्राइवेट स्कूल की बात करूंगा, ऐसे बहुत सारे प्राइवेट स्कूल्स हैं, not all, of course not all, ऐसे बहुत सारे प्राइवेट स्कूल्स हैं जहां पे जो क्लासेस का टाइम होता है, जो स्कूल का जब टाइम है, समझो सात से लेके एक बजे तक, उस टाइम पे पता नहीं क्या पढ़ाया जा रहा है कि उसके बाद अगर एक लाख की फीस है साल भर की, उसके बाद एक्स्ट्रा चालीस पचास हजार लेके, तीस चालीस पचास हजार रुपया लेके, उसके बाद एक्स्ट्रा दो घंटा तीन घंटा बैठा के और तब वहां पर कोचिंग कराई जा रही है, वहां पर जो स्कूल के अंदर कोचिंग सिस्टम चल रहा है, इसकी एक्स्ट्रा जरूरत क्यों पड़ रही है? आप ये कह रहे हो कि पांच घंटे से ज्यादा बच्चे को नहीं पढ़ाना है, तो आप स्कूल के अंदर बच्चे को आठ घंटे बैठा रहे हो। और मैं सिर्फ टेंथ क्लास की बात नहीं कर रहा हूं, उसके पहले मतलब छठी सातवीं से भी मैं ये चीज सिस्टम देख रहे हैं हम जहां पर हैं, और भी हैं पूरे इंडिया में ऐसे बहुत सारे केसेस डेफिनेटली होंगे, बच्चे कमेंट भी करेंगे और सिर्फ बच्चे ही नहीं देख रहे इस वीडियो को। तो ये जो पचास से ज्यादा बच्चे ना बैठे, इससे क्या होगा? अगर मान लो किसी कोचिंग सिस्टम में उनको रेस्ट्रिक्ट किया जा रहा है कि आपको <clears throat> वो स्क्वायर मीटर हर बच्चे के हिसाब से एक स्पेशियस आपको स्पेस प्रोवाइड करना है, पचास से ज़्यादा बच्चे होंगे तो कोचिंग के अंदर काउंट होगा, तो उसके लिए अलग रेगुलेशंस होंगे, उसके लिए अलग से आपको रजिस्ट्रेशंस लेनी होंगी। तो ये सारा जो प्रेशर है ये किसके ऊपर आएगा अल्टीमेटली?
अगर उस कोचिंग क्लास को वैलिडेशन दिया जा रहा है तो अब वो फीस का प्रेशर अल्टीमेटली किस पे आना है? यहां पर थोड़ा सा मुझे ना क्वेश्चन मार्क लग रहा है कि जब इसको सोचा जाएगा और जब ये इंप्लीमेंट होगा ना, तब इसका असर दिखना शुरू हो जाएगा। ठीक है, बहुत सारे ऐसे टीचर्स हैं जो इस चीज़ से अग्री करेंगे। और एक और बात जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो मैं कई दिन से सोच रहा था बोलूंगा, पर ये सही पॉइंट है। There are lot of schools जो शायद इग्नोर कर रहे हैं, मैं प्राइवेट स्कूल्स की बात कर रहा हूँ, शायद गवर्नमेंट स्कूल में भी हो, जो शायद इग्नोर कर रहे हैं कि उनके जो टीचर्स हैं, देयर आर टीचर्स जो प्राइवेटली अपने घरों में बच्चों को, उन्हीं बच्चों को बुला रहे हैं, उनको अलग से ट्यूशन दिया जा रहा है और एग्जाम के जो पेपर वो खुद बना रहे हैं उस पेपर का ही इंपॉर्टेंट उनको दिया जा रहा है, जिससे वो बच्चे अच्छे, अच्छा मार्क्स स्कोर कर रहे हैं। क्या ये सिस्टम सही है? क्या आपने जो लगाम कोचिंग के लिए लगाया है, क्या ऐसे स्कूल्स पे वो लगाम लगनी चाहिए कि नहीं? ऐसे बहुत सारे कोचिंग माफियाज हैं, जायंट्स हैं, जो जिनके ऐसे डमी स्कूल चल रहे हैं, जिनके ऐसे स्कूल्स चल रहे हैं जहां बच्चों को जाने की जरूरत नहीं है, पढ़ने की जरूरत नहीं है, वो सब कोचिंग में ही सिस्टम चल रहा है, जिसके ऊपर कोई रेगुलेशन नहीं। ठीक है, ये, ये सब, ये सब थॉट देने वाली बातें हैं। मैं हर जगह ओपन एंड कर रहा हूं, कहीं पे मैं क्लोज नहीं कर रहा हूं, आपको सोचना है। ठीक है, इसके बाद <clears throat> ऑफ कोर्स जब इतना बड़ा ये जो अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर है, जहां पर लग रहा है कि यार और पैसा बनाया जा सकता है, तो शायद ये पैसा कहां से, जब ये टैक्सेस बढ़ेंगे तो उसके उसका असर किसके ऊपर जा रहा है, वो भी एक चीज सोचने वाली बात है। ठीक है, <clears throat> और, और एक बात, एक और पॉइंट जो ये कहा गया है कि बच्चों को पढ़ाने के लिए जो टीचर हों उनका मिनिमम क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन हो। अभी, अब ये जो सेंटेंसेस मैं बोल रहा हूँ ना, इसमें से मेजॉरिटी सेंटेंसेस मैंने कमेंट्स में पढ़े, बच्चों के ही, आप लोगों के ही कमेंट्स में पढ़े कि टीचर की मिनिमम क्वालिफिकेशन एक्सपेक्ट की जा रही है ग्रेजुएशन, चाहे वो दसवीं या आठवीं किसी को भी पढ़ा रहा हो। और जो लोग इस देश को चला रहे हैं, एमएलए हो, एमपी हो, लोकल असेंबली से हो, मतलब जो इस पूरे इलेक्शन सिस्टम का हिस्सा है, जो जिनको हम नेता मानते हैं, अपना लीडर्स मानते हैं, क्या वहां पर कोई बेयर मिनिमम बेसिक एजुकेशन की वहाँ पर कोई लगाम होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? मुझे नहीं पता ये वीडियो आ, रहेगी या ये वीडियो या ये चैनल ही पूरा हटा दिया जाएगा, I don't know, लेकिन ये सोचने वाली बात है। तो मैं चाहता हूँ कि इस इस चीज़ को सभी जहाँ पे भी शेयर कर सकते हो आप करो, ताकि लोगों को एक थॉट मिले। क्योंकि क्या होता है कि हम कई बार क्या होता है, जो सिस्टम आ रहा है उसको बस हम ब्लाइंडली कुछ दो तीन पॉइंट्स देखते हैं, हाँ हाँ अच्छा लग रहा होता है या बुरा लग रहा होता है, जो भी है हम बोलते हैं या अपोज करते हैं, जो भी कुछ होता है, पर there is something जो हमको सोचना चाहिए। मान लो कि अगर ये इंप्लीमेंट हो भी जाए तो क्या ये कोचिंग ट्यूटरिंग नहीं चल रही होगी? क्या ये बच्चों पे प्रेशर नहीं आ रहा होगा? क्या उस उस वक्त ये चीज नहीं हो रही होगी? डेफिनेटली होगी, कंपटीशन ज्यादा है। आप आईआईटी, मेडिकल, ये कॉलेज जब बढ़ाओगे, सीट्स बढ़ेंगे, बच्चों के रेशियो के हिसाब से होगा, तो ये अपने आप काफी हद तक इंप्रूव हो रहा होगा। स्कूल के सिस्टम्स को इतना अच्छा किया जाए कि बच्चा स्कूल में ही इतना अच्छा पढ़ ले कि उसको कोचिंग की जरूरत ना पड़े। इसके लिए कोच स्कूल के टीचर्स को पे करना भी जरूरी है। स्कूल में स्टूडेंट के हिसाब से टीचर का रेशियो मेंटेन करना भी जरूरी है। वहां पे बहुत सारी इश्यूज है, चाहे प्राइवेट स्कूल की बात करें चाहे गवर्नमेंट स्कूल की बात करें, आपको वहां पे भी ध्यान लगाने की जरूरत है। मैं बस ये इन सब चीजों पे गौर करवाना चाहता हूँ, इसके अलावा कोई इंटेंशन नहीं है, ना प्रो ना एंटी, ठीक है। तो इसी के साथ जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं इस पूरे एजुकेशन सिस्टम के, शायद ही कोई ऐसा होगा जो इस इस सिस्टम का हिस्सा नहीं होगा। या तो आप पेरेंट्स हैं या तो आप स्टूडेंट्स हैं, फ्यूचर में आप सिटीजन्स बनेंगे, स्कूल के अथॉरिटीज होंगे, टीचर्स होंगे, ठीक है, कोई ऑफिशियल्स होंगे। मतलब ये एक और बात है कि जितने लोगों ने ये नियम बनाए हैं, क्या आपके बच्चे 16 साल से पहले कोचिंग नहीं जाएंगे? बहुत बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, ये सोचने वाली बात है कि ये डिफरेंस और ज़्यादा क्रिएट करेगा रिच और पुअर के बीच में। कोचिंग किसी को ज़रूरत है, किसी को नहीं है, और ज़रूरत उनको ज़्यादा है जिनके घर में कोई पढ़ा लिखा नहीं है। और जब कुछ कुछ टीयर टू टीयर थ्री सिटीज़ में जब कुछ बच्चे ज़्यादा नंबर में पढ़ रहे होते हैं, उससे उनकी फ़ीस कम हो रही होती है। मुझे नहीं पता कि मैं ये सही बोल रहा हूँ कि नहीं, पर मेरे ख्याल से इकोनॉमिक्स वैसे काम कर रही होती है, ठीक है। तो और डेफिनेटली जैसे मैंने सॉल्यूशंस, कुछ चीज़ें जो मुझे लगी कि नंबर ऑफ सीट्स बढ़नी चाहिए, थोड़ा लेवल आप कम कर लो, है ना। जो डोनेशंस चल रहे हैं कॉलेजेस में इतने धड़ल्ले से, उसके ऊपर ध्यान, उसके ऊपर लगाम लगाया जाए, उसके ऊपर कुछ मॉनिटरिंग की जाए, अथॉरिटीज बिठाई जाए सही जगहों पे, वो वो कुछ स्टेप्स हैं जहाँ पर यहाँ पे भी ज़रूरी है, कोचिंग में भी लगाम लगाने ज़रूरी है, स्कूल्स भी ऐसे हैं जिन पे लगाम लगाने की ज़रूरत है, और ऐसे डेफिनेटली ऑनलाइन सिस्टम्स, यूट्यूब के अंदर बहुत सारे आ, ऐसे लोग हैं जिनके ऊपर लगाम लगाने की ज़रूरत है। हो सकता है कि मेरे ऊपर भी हो, ठीक है, कुछ पॉइंट्स जो गलत कह दें अगर हम। तो इसी के साथ इस वीडियो करते हैं एंड, एंड uh, उम्मीद करते हैं इससे कुछ डिफरेंस आएगा। शेयर करना इसको। Bye bye, all the best, जय हिंद।
Download the app now.